हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब मैं आशा करती हूँ कि आप सब अच्छी होंगे फ्रेंट्स आज की जो रीडिंग है इसमें हम देखते हैं कि आपको इस वक्त कौन मिस कर रहा है तो आप पूरी तरीके से रीडिंग के एनर्जी में फोकस करिए अपने अंदर पॉजिटिविटी लाइए जो भी आपके लाइफ में नेगिटिविटी चल रही है एंजल, गाइड, स्पिरिट गाइड सब आपको ब्लेस करें और आपको हीलिंग दे ओम नमस्षिवाए तो शुरू करते हैं आपको कौन मिस कर रहा है तो आपको कौन मिस कर रहा है इस वक्त मेरे वियर्स को कौन मिस कर रहा है प्लीज गाइड मेरे वियर्स को कौन मिस कर रहा है मेरे वियर्स को कौन मिस कर रहा है Who is missing my wears Lovers का card आया है Gemini ही हो सकते हैं ये person जो आपको miss कर रहे है Death Scorpio हो सकते है कौन आपको miss कर रहा है Ten of Pentacles यहाँ पर reversed आया है Taurus, Virgo, Capricorn कौन आपको miss कर रहा है Hangman कौन मेरे wears को miss कर रहा है Ace of Pentacles कौन मेरे wears को इस वक्त miss कर रहा है Page of Vans कौन miss कर रहा है मेरे wears को यहाँ पर judgment का काड़ा है और यहाँ पर है Four of Pentacles End of the deck है यहाँ पूल यह person accurate हो सकते हैं Taurus, Virgo, Capricorn हो सकते हैं Aries की हो Sagittarius पी है Sagittarius के energy strongest Scorpio है, Gemini है तो कौन है यह person जो आपको बहुत याद करते हैं आपका इंतिजार करते हैं, रोते हैं तो miss करते हैं आपको इन जेनरल तो यहाँ पर आया है lovers का card जो की यह बता रहा है यह कोई आपका past का relationship है जिसके साथ आपका बहुत intense गहरा relationship था और इस person के साथ इस वक्त जो है वो इतना आपका strong relationship था कि एक दूसरे की feelings, एक दूसरे के सारे thoughts आप भी ना बताए समझ जाते थी तो बहुत ही strong intense physical as well as emotional attraction था ऐसा लगते हैं कि आप दोनों एक दूसरे को बिलकुल अच्छी तरीके से जानते थे तो आप दोनों के बिच में ऐसा situation था कि एक दूसरे से कुछ भी बात चिपी हुई नहीं थी बिलकुल open थे आप दोनों एक दूसरे के साथ तो ऐसा कोई person है जिसके साथ आपका past का bond रहा है बहुत strong bond रहा है, बहुत प्यार रहा है तो यह जो person है यह आपको इस वक्त miss कर रहे है जिनके साथ आपका relationship इस वक्त किसी transformation से गुजर रहा है या फिर हो सकता है, end हो चुका है ठीक है, वो person जो है Scorpio strongly हो सकते हैं तो यह person जो है, इनके life में या तो कोई बिलकुल change जा चुका है या फिर आप तोनों का relationship end हो चुका है, यह person उस ending के बारे में सोचके बहुत जादा upset है यह कोई ऐसे भी person है जो की अपने family values की वज़े से tradition की वज़े से या फिर finances की वज़े से खासकर जो है family values की वज़े से, family की वज़े से, इनोंने आपके साथ यह person है, इनको लगता है कि इनोंने इस relationship का sacrifice किया है, कहीं कहीं न कहीं आपने भी किया है और इस person ने भी अपनी खुशियों का sacrifice यहाँ पर किया है यहाँ पर आप दोनों के बीच में blocked situation है, चीज़ें आप दोनों के बीच में कभी अभी भी अगर एंडू के relationship तो खतम नहीं हुआ है तो ऐसा कोई यह person हो सकता है, खासकर मुझे यहाँ कोई past का आपका lover दिख रहा है यह person आपके soulmate, twin flame भी हो सकता है, जिनके साथ इस वक्त आपका suppression period चल रहा है, और यह suppression जो आप दोनों के बीच में relationship का breakup हुआ है, ना यह आपकी गलती है, ना यह इस person की गलती है, यह universe के तरफ से ही हुआ है ठीक है, यह universe के तरफ से इसलिए हुआ है, जिसे की हो सकता है कि आप अपने life में या यह person अपने life में बहुत सारे ऐसे wrong beliefs जो है, hold करके रखे थे तो यह emotionally आप दोनों को ही ऐसा लगता है free करने के लिए जिसे की आप और भी समझो life के इस process को समझो इस journey को समझो जो भी चीज आपने बहुत जादा hold करके रखा है, जिन चीजों को लेके आप बहुत positive हो ठीक हो सकता है, हो material चीजे हो या कुछ चीजे आपने इस वज़े से ये relationship आपके life में आया और आपके साथ इस person का suppression भी जो हुआ ये इश्वर की मर्जी से ही हुआ है और इश्वर की मर्जी से ही आप दोनों दोबारा reunite होंगे ठीक है, ये कोई spiritual connection मुझे नजर आ रहा है, आपको आपके आपके लाइफ में आने के बाद हो सकता है आप बहुत जादा आपके अंदर एक ऐसा लगता है मुझे जोश आया था, आप बहुत जादा active हुए थे ये person ने ऐसा लगता है कि आपको एक तरीके से बहुत एक inspiration की तरह है इस person ने आपको जीना सिखाया है या आपने इस person को सिखाया है तो दोनों एक दूसरे के आप दोनों counterpart हो और एक दूसरे से एक जो है आप दोनों का bond बहुत strong था तो ये person इसलिए आपको miss करते हैं क्योंकि आप ही एक ऐसा person हो जो इनके life में एक बहुत major transformation आपने इनके life में लाया है हो सकता है आप दोनों बहुत कम age में एक दूसरे से मिले हो ठीक है वर्क प्लेस में मिले हो ऐसा हो सकता है कि वर्क प्लेस में मिले हो अपनी पहली job में मिले हो ऐसा मुझे नजर आ रहा है ये जब आपके life में ये relationship आया है यह relationship इश्वर की तरफ से आया है ऐसा लग रहा था आप दोनों ने जब इस person के साथ हुआ तो आप ऐसा लगता है कि सात्वे आस्मान में थे आपने बहुत आप carefree रहते थे बहुत खुश रहते थे क्योंकि यह जो person है आपके अंदर वही चीज चेंज करने आये थे जो आपके अंदर जो एक restriction था उसको हटाने के लिए ही यह person आपके पास आये थे आपके life में आये थे एक नई दिशा देने के लिए आप दोनों एक दूसरे के life में आये थे मुझे ऐसा भी लग रहा है कि यह person को ऐसे भी हो सकते हैं जो आपसे इस वक्त distance में रहते हैं हो सकता है see apart रहते हो मतलब की abroad रहते हो या फिर दूर रहते हैं आपसे distance में रहते हैं long distance relationship है आप दोनों के बीच में ऐसा भी दिख रहा है ठीक है कुछ लोग लिए हो सकता है कि इस person के और आपके बीच में कोई third party situation है या फिर already relationship हो सकता है आप दोनों के बीच में जो relationship रहा है हो सकता है वो secret रहा हो ठीक है बताया नहीं हो family को ऐसा भी यहाँ पर नज़र आ रहा है तो देखते हैं यह कौन person है जो आपको बहुत miss करते है यह कौन person है जो आपको बहुत miss करते है ठीक है पाइलेट का काड़ा आया है या फिर हो सकता है यह person बहुत दूर रहते हो बहुत distance में आपसे रहते हो कौन person है जो आपको बहुत miss करते है यह person nature lover हो सकते है environment को nature को से बहुत लगाव रखने वाले आपको कौन है यह person black hair इस person के black hair हो सकते है वेवी hair हो सकते है कौन है यह person जो आपको बहुत miss करता है या करती है cat person हो सकते है इनको cat बहुत ज़्यादा पसंद हो सकता है या इनके पास जो pet है वो cat हो सकता है यह person sagittarius हो सकते है animal lover यह person हो सकते है यह cat person भी आया है animal lover हो सकते है इन overall यह muscular build के हो सकते है attractive हो सकते है यह person हो सकते है gym जाते हो या फिर overall इन्होंने अपने body को बहुत सदा fit रखा हुआ है यह कौन person है जो आपको बहुत याद करते है chef हो सकते है या अच्छे cook हो सकते है या फिर हो सकता है professional cook हो सकते है book lover का काड़ा है यह person को books पढ़ना पसंद हो सकता है book lover हो सकते है supporter है यह person support करते है या फिर इनके friend circle में जो है यह काफी supportive हो सकते है peace lover का भी काड़ा है शान्ती प्रिया यह person है कौन है यह person जो आपको बहुत मिस करते हैं यह पर है non vegetarian हो सकता है non vegetarian food खाते हैं कि अच्छा कि अच्छा कि हो सकता है इनके बॉड़ी में टैटू लवर हो सकता है इनको पीर ऑफ वाटर हो सकता है पानी से डर लगता हो पानी से हो सकता है डूबने का डर इस तरीके का water fear इस person को हो सकता है ठीक है नाम के initials और date of birth भी देख लेते हैं यह कौन person है जो मेरे विर्स को बहुत ज़्यादा मिस करते हैं ठीक है तो यहां पर आया है जेड एक्स एक्स जेड ठीक है फिर है आर डबल्यू एम एक्स यह आपके एक्स भी हो सकते हैं एन एस जेड क्यू या फिर यह परसें सी या जी हो सकता है इनका नाम का पहला अक्षर या लास्ट अक्षर यहां पर है सिक्स नाइन पाइव जीरो ठीक है और एस भी है इन शब्दों से इस person का नाम का फिर्स लेटर लास्ट लेटर सर नेम हो सकता है एक्स आया है तो यह person आपके एक्स भी हो सकते हैं और इन लेटर इन नमबर से भी इस person का कुछ हो सकता है life path number हो या फिर इनका date of birth हो कुछ भी ऐसे हो सकता है तो यह थी आज की reading hope आपको अच्छी लगी हो आपके साथ resonate हुई हो so thanks for watching thank you